मेरी वर्दी पे मेडल बहुत लगे पर दाग सिर्फ एक पता नहीं कौन है कहां है सिर्फ उसका नाम परता है डेविल क्या सल्मान खान के साथ नजर आएंगी जैकलिन फर्णांडिस क्या साजिद नाडियाडवाला ने जैकलिन फर्णांडिस को दिया तोफा है लो दोस्तो मैं नितिन आपका स्वागत करता हूँ बॉलिग्रेड स्टूडियोज में आज हम चर्चा करेंगे किक टू के बारे में जब से साजिद नाडियाडवाला ने खुलासा किया है कि किक टू डेविल सल्मान खान अभिनित जल्द ही रोल करने के लिए तयार हैं फैंस उसी पर आगे की घटनाओं के लिए सांस रोक कर इंतजार कर रहे हैं लेटेस्ट चर्चा के अनुसार रकुल प्रीट सिंग कथित तोर पर सीक्वल में सल्लू के साथ रोमान्स करती नजर आएंगी एक रिपोर्ट से पता चला है कि किक टू को 2022 में साल के अंत में रिलीज के लिए रखा गया है सीक्वल के पहले सल्मान और नाडियाड वाला कभी एद कभी दिवाली के लिए स्क्रीन पर आएंगे जो 2023 एद के आसपास होगी साजित पिछले साल से स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं और फैंस उत्सुक थे फीमेल लीड कौन होंगी अगर हम हिंदी फिल्मों में मनोरंजन के लिए दूसरा नाम खोचते हैं तो सल्मान खान दिमाग में आते हैं सूपर स्टार के अपने 30 साल के करियर में दर्शकों का मनोरंजन करने में कामयाबी हासिल की है और अपनी हर एक फिल्म के साथ अधिक से अधिक मस्ती करना जारी रखा है उनकी सूपर हिट फिल्मों में से एक साथ साल पहले उसी तारिक को रिलीज हुई थी जिस दिन जैकलिन फर्नेंडिस की को स्टारिंग किक थी एक्शन हिट किक फिल्मों में सल्मान रड़ी पुड़ा और नवाजदिन सिद्धी और अच्छी तरह से कुछ सब के मनोरंजन प्रदर्शन थे ये एक सफलता बनने में कामियाब रहा ये भी कंफर्मेशन की गई कि पिसले साल सल्मान और जैकलिन के साथ किक का सीकूल बनाया जा रहा है पहली फिल्म में हमने देखा कि सल्मान का किरदार देवी और डेविल चोटे अनात बच्चों की मदद करने के लिए बुरे लोगों की दुनिया में उतरता है और अपनी खोज में वो अपनी किक को अपने जोखिम भरे लेकिन बहादुर केर से बाहर निकालने में कामियाब होता है फिल्म के अंत में डेविल एक पुलिस वाले में बदल जाता है और नए और मज़ेदार तरीकों से अपनी किक की तलाश जारी रखने का वादा करता है और सल्मान और जैकलीन की अगली कड़ी के साथ इसने निश्टित रूप से फैंस को सर्प्राइजड कर दिया है कि ये कैसा दिख सकता है इसलिए जैसे ही किक को आज 7 साल पूरे हो रहे हैं हमने उन चीजों को लिस्ट करने का फैसला किया है जिनकी हम सलमान और जैकलीन की किक के सीक्वल से उमीद कर सकते हैं जैसे की जैकलीन किक मुवी में सलमान खान के साथ नजर आय थी उसी प्रकार किक 2 में भी नजर आती दिखेंगी। साजिद नाडियाड वाला ने जैकलीन के बर्थडे पर तोफा दिया है। किक की सबसे बड़ी ताकत सलमान के स्क्रिंज डायलोग थे जिनें उनके प्रशन्सों को ने उठाया और सोचल मीडिया पर पोस्ट कर कैप्शन में रूप में देखा जा रहा है। अपने फैंस के साथ भी हिट हो गया था। अब जैसा की सीक्वल बन रहा है फैंस निश्टित रूप से सलमान और किक टू के मैनुफेक्चर्स डायलोग से कई और बिजेर डायलोग की उमीद कर सकते हैं। इसे के साथ अब हम लेते हैं आपसे अलविदा फिर मिलेंगे एक हमारी वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल न भूलें धन्यवाद